हेलो एफ्रिवान वेलकम बैक टू इग्णू एक्जाम्स आज मैं आपको इग्णू के कोर्स बी ए ए एनस वानेटी फोर का प्रीवेस एर का पेपर करवा रही हूं देखे यह हमारा सब्जेक कोड़ बी एनस वानेटी फोर डिसेंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन में यह एक प्लस यहां पे आपके पास एक ही ऐसा ही बिल्कुल सब्जेक्ट सेम सब्जेक कोड़ है वो कुछ ऐसा ही सेमिलर सा है लेकिन उसमें आपको कन्फूजन नहीं होनी चाहिए क्योंकि वो स्ट्रेस और टाइम मैनेजमेंट से रिलेटिड है लेकिन जो यह बी एनस वानेटी आपका पब्लिक हेल्थ से रिलेटिड है और यह जो पेपर है आपका यह आपका थ्री आर्स का पेपर नहीं है यह टू आर्स का पेपर है और इसमें जो वेटे जब वो भी कम है मीन्स कि यह आपका जो पेपर है यह 50 मार्क्स का पेपर है टू आर्स का टाइम आपको इसको करने को मिलेगा और इसमें भी आपको 5 questions करने हैं लेकिन हाँ ये चीज है कि इसमें जो आपकी word limiter words की वो काफी कम हो गई है तो 5 questions तो attempt करने हैं लेकिन जहाँ पे पहले आप 20 marks के लिए 4 to 5 pages भरते थे बहाँ पे आप 2 से 3 sheets भी एक answer के लिए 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 इसको complete कर सकते है अगर आपका ये subject code है तो यहाँ पे ये subject आपका 50 marks का है और आपको time यहाँ पे 3 hours नहीं मिलेंगे 2 hours का time मिलेगा और उतने hours में आपको ये paper को complete करना है देखिए यहाँ पे आप यहाँ पे देख सकते हैं जो word limit है जो 10 marks है आपके 2 parts में यहाँ पे 2 marks में इस paper को divide किया गया है कुछ questions आपको 10 marks के मिलेंगे और कुछ questions आपको 5 marks के मिलेंगे लेकिन questions में word limit आपको दे रखिया है जो 10 marks के questions है उसमें आपको 300 words यूज करने है और जो आपके 5 marks के question है उसमें आपको 150 words को use करना है स्टार्ट करते हैं सेक्शन ए से ये जो पेपर है आपका ये भी आपका बाइलेंग्विल है इसमें अभी मैं आपको इंग्लिश में questions दिखा रही हूँ इसके next लाइड में ही आपको ये ही same questions हिंदी में भी मिल जाएंगे देखिए first question है define public health briefly discuss its origin and development आपको यहाँ पे एक first question में दो पार्ट से रखे हैं जैसे कि पहले तो आपको public health को define करना है इसके अलावा जो इसका origin और development है इसको briefly discuss करना है ये question आपका 10 marks का है it means आपको 300 words में इस answer को complete करना है next देखिए question आपके पास में क्या कहते हैं briefly comment on various health care services in India हमारे भारत देश में बहुत सारी health care services है उसके उपर आपको comment करना है या light डालने statement के उपर कि किस type की है क्या lackness वहां पे face करनी पड़ सकती है किस-किस field में health से related क्या-क्या आपको ऐसी opportunities है क्या-क्या services है जो एक patient को मिलनी चाहिए और जो मिलती है या किस तरीके से उसमें improvement करी जा सकती है तो इस तरीके से आपको इस answer को complete करना है और यह भी आपका 10 marks में ही है next देखे अब यह जो question है अभी यहाँ पे आप देखेंगे कि यह तीनो questions आपके 10 marks की weightage में है तो यहाँ पे आपको 300 words में answer करना है लेकिन जो question number 4 है यहाँ पे आपको इन तीन points मे इन तीन में से किसी भी 2 के उपर आपको short note लिखना है और वो short note की weightage 5 each 5 for each में यहाँ पे आपको A दे रखा है B दे रखा है C दे रखा है इन तीनों में आपको 55 marks की weightage आपको दे रखी है आपको कोई भी 2 pick करने है और किसी भी 2 points के उपर short note लिखना है चाहे ता आप vaccination और malaria पे लिख लीजे चाहे आप epidemic, endemic और vaccination means कि कोई भी जो भी आपको 2 अच्छे से short note आते हों जिसके बारे में आपको idea हो और आप उस पे कम से कम 100 प्लस words या 200 something words अगर आप लिख पाते हैं तो कोई भी 2 पे आपको short note लिखना है next देखे यहाँ पे आपके चार questions हो गए next page पे भी आपको चार questions दे रखे हैं in short आपको 8 questions दे रखे हैं again section B है ही हमारा और आपको 8 questions में से कोई भी 5 questions को attempt करना है यहाँ पे देखे section B क्या कहता है question number 5 is discuss the impact of globalization on human health human health पे globalization का क्या impact है वो आपको लिखना है या आपका 10 marks का question है public health infrastructure in the management of COVID-19 यह question नहीं आएगा क्योंकि यह COVID के time का था paper भी पहले का है तो अभी जो recently जो भी बिमारी चल रही होती है news में उससे related health क्या-क्या चीजों को face करती है क्या-क्या symptoms हो सकते हैं तो वो आपको answer यहाँ पे prepare करना है next question number 7 is define environmental health briefly discuss the effects of biological, chemical and physical agents in our in-ear on human health question 10 बहुत important है प्लस अगर आप थोड़ा बहुत भी news पढ़ते हैं और अपने आपको update रखते हैं तो भी आप इन answers को attempt कर सकते हैं कुछ ऐसा hard and fast नहीं है कि इसमें answers आपको समझ में ही नहीं आएंगे कि क्या-क्या points आपको लिखने हैं next देखे question number 8 is again यहाँ पे भी आपको question number 4 की तरह कोई भी दो points के उपर short note लिखना है mean, t-test, innova इन मेंसे 4 मेंसे किसी के उपर भी आपको कोई भी दो pick करने हैं और उनके उपर आपको short note लिखना है so यह हो गया आपका English में complete paper, आठ मेंसे कोई भी 5 questions आपको करने हैं next देखे, यहाँ पे हमारा Hindi में आपको paper मिलेगा देखने को, यह हमारा subject code है सावरजनिक, स्वास्ते और महामारी विज्ञान, यह subject का नाम है again, 50 marks का paper है, 2 hours का time आपको मिलेगा और total 8 में से कोई भी 5 questions को आपको attempt करना है अब Hindi में questions स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे एक request करना चाहूंगी आप में अभी तक मेरे चानल को बहुत बहुत जादा support किया है आप इसके अलावा, join button को press करके, जहां पर आपको कुछ amount pay करना पड़ेगा उसके बाद में आप मुझसे connect हो सकते हैं, notes की PDF या फिर कोई आपका particular subject है जिसकी videos मैंने upload नहीं करी है, तो आप उस amount की helps के बाद में, I mean जब आप वो amount pay करेंगे तो फिर आप जब उससे connect हो जाएंगे, तो मैं आपको personally वो videos दे दूँगी, उसके लिए recording करके इसके अलावा आप मुझे Instagram पर भी follow कर सकते हैं, जिसके लिए कि आपको मेरा second channel को subscribe करना पड़ेगा और guys मैंने 29th of May को एक video डाली थी, जिसमें कि मैंने अपने Instagram ID का और मेरे दूसरे channel का link भी दिया था इन videos में भी मैं डालूँगी अभी link, लेकिन आप भी update करने का इतना time नहीं मिल पा रहा है मुझे so इसलिए मैंने नहीं डाला है, बाकी आप please जैसे अपने इस channel को support किया है ऐसे ही उस channel को भी अपने according support कर दीजे, जितना max to max हो सकता है videos को share करिए उस channel की help से आप अपने competitive exam की preparation को boost कर सकते हैं अभी CGL का exam है, उसके बाद में CHSL का exam है, फिर Delhi Police का भी exam है तो ऐसे competitive exams को अगर आप target कर रहे हैं, so वहाँ पे मैं आपको बहुत सारी videos उनसे related दे दूँगी सो प्लीज जितना max to max हो सकता है physics phantom को भी आप लो subscribe और share कर लीजेगा एक दूसरे में like करिएगा और जितना max to max हो सकता है आप अपने friends में भी उस channel को share कर दीजेगा स्टार्ट करते हैं, खंड देखे, question देखे फस्ट question है, सावरजिनिक स्वास्ते को परिभाशित कीजे, इसकी उत्पत्ति और विकास की sunshape में चर्चा कीजे 10 marks का question है, second question है, भारत में विभिन स्वास्ते देख भाल सहिवाओं पर sunshape में टिपनी कीजे ये भी again 10 marks का question है, question number 3 is, महामारी विज्ञान क्या है, विभिन प्रकार के वर्नात्मक अध्यानों की sunshape में चर्चा कीजे ये भी question आपका 10 marks का है, लेकिन question number 4 में थोड़ा सा twist आपको देखने को मिलेगा उपर के तीनों questions आपके 10-10 marks के थे, लेकिन जो आपका question number 4 है, ये भी 10 marks का है, बट यहाँ पे इन 3 में से कोई भी 2 के उपर आपको short note लिखना है और वो दोनों short note 5-5 marks की weightage में है नेक्स देखे, question number 5 is, मानव स्वास्ते पर वैश्वी करन के प्रभाव की चर्चा कीजे, ये भी आपका 10 marks का question है नेक्स इसको आप छोड़ दीजेगा, question number 7 देखे, प्रयावरेनिय स्वास्ते को परिभाशित कीजे, मानव स्वास्ते पर वायू में जैविक, रसाइनिक और भोतिक कारकों के प्रभावों की संशेप में चर्चा कीजे ये भी question आपका 10 marks का, so यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको यहाँ तक के question 10 10 marks के दे रखे हैं, लेकिन जो question number 8 है, यहाँ पर आपको किनी भी 2 points के उपर short note लिखना है अब देखिए, यहाँ पर 3 points आपको दे रखे हैं, जैसे माध्य मीन, T-Test और Innova, इन 3 में से किसी के भी 2 के उपर आपको short note लिखना है, और यह भी आपका 10 marks की weightage में आता है, यह हो गया आपका complete paper BANS 184, वीडियो को like कर देजेगा, now मिलते हैं next video में, thank you so much